एक सवाल जो बार बार पूछा जाता है कि जब 125 Crpc यानी मेंटेनेंस के केस में कोर्ट के द्वारा पत्नी के पक्ष में ऑर्डर दे दिया जाता है, यानी मेंटेनेंस की राशि को अलाउ कर दिया जाता है और कोर्ट पति को ये ऑर्डर कर देता है कि वो एक निर्धारित राशि प्रति माह अपनी पत्नी को भरण पोषण के रूप में देगा, और यदि पति कोर्ट के ऑर्डर को नहीं मानता है, प्रति माह अपनी पत्नी को निर्धारित जो राशि है जिसे कोर्ट ने निर्धारण किया है वो नहीं देता है, तो ऐसे में कोर्ट पति को क्या सज़ा दे सकता है, वो अधिकतम सज़ा क्या होगी। तो नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है आदित्य, आप देख रहे हैं Advocate Aditya YouTube चैनल। आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जब कोर्ट के द्वारा पत्नी के पक्ष में मेंटेनेंस अलाउ कर दिया जाता है, यानी कोर्ट पति को ये आदेश कर देता है कि वो एक निश्चित राशि अपनी पत्नी को प्रति माह भरण पोषण के रूप में देगा और कोर्ट के आदेश को पति नहीं मानता है और अपनी पत्नी को प्रति माह भरण पोषण की राशि नहीं देता है, तो ऐसे में कोर्ट पति को क्या सज़ा दे सकता है और अधिकतम उसे कितने वर्ष या कितने महीनों के कारावास की सज़ा सुना सकता है। आज मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जब पत्नियां 125 Crpc का एप्लीकेशन कोर्ट में देती है अपने पति से भरण पोषण प्राप्त करने के लिए, उसके बाद केस चलता है और उसके बाद जब कोर्ट फैसला सुना देता है और एक निर्धारित राशि निश्चित कर देता है जो कि पति को प्रति माह अपनी पत्नी को भरण पोषण के रूप में देना होता है, और यदि ऐसा होता है कि जो पति होता है वो प्रति माह अपनी पत्नी को भरण पोषण नहीं देता, यानी कोर्ट के आदेश की अवहेलना करता है, तो कोर्ट उसे वैसे ही सजा नहीं सुना देता, ना ही जेल भेज देता है। यदि कोर्ट के द्वारा मेंटेनेंस अलाउ हो जाने के बाद पति उस आदेश को नहीं मानता है और अपनी पत्नी को प्रति माह भरण पोषण नहीं देता है, तो ऐसे में पत्नी को 128 Crpc का कोर्ट में एप्लीकेशन देना होता है जो वसूली करने के लिए दिया जाता है, जिसमें कोर्ट के द्वारा पति के खिलाफ वारंट निकाला जाता है। फिर पुलिस पति को पकड़ के कोर्ट में हाजिर करती है और उसके बाद यदि कोर्ट में आने के बाद पति जो बकाया भरण पोषण की राशि है वो दे देता है तो उसे बरी कर दिया जाता है और जेल नहीं भेजा जाता है। लेकिन यदि पति अपनी पत्नी को मेंटेनेंस की जो बकाया राशि है वो नहीं देता है, उसके बाद कोर्ट उसे एक महीने के लिए जेल की सज़ा सुनाती है, यानी पति को एक माह के लिए जेल भेज दिया जाता है। यदि जब पति एक माह के दौरान यानी एक माह की सज़ा उसे सुनाई गई है और इस दौरान भी किसी भी समय यदि भरण पोषण की जो बकाया राशि है वो देने को कहता है और पत्नी को दे देता है, तो उसी समय उसे कोर्ट के द्वारा बरी कर दिया जाता है। यानी 125 Crpc में एक बार में अधिकतम पति को एक माह का कारावास का सजा सुना सकता है और एक माह के लिए कोर्ट पति को जेल में भेज सकता है। और अब यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण सवाल बनता है कि क्या यदि पति एक माह के लिए कारावास चला जाता है, यानी कोर्ट उसे एक माह के लिए जेल भेज देता है, तो जो बकाया भरण पोषण की राशि है वो माफ़ हो जाएगी और उसे पति को नहीं देना पड़ेगा। यदि आप ऐसा सोच रहे हैं कि पति एक माह की कारावास की सज़ा काट लेगा और बकाया भरण पोषण की राशि उसे नहीं देना पड़ेगा, वो माफ़ हो जाएगी, तो आप गलत सोच रहे हैं। यदि पति कारावास की सज़ा भी भुगत लेता है, यानी वो जेल भी चला जाता है, उसके बाद भी पति को मेंटेनेंस की राशि देनी पड़ेगी, किसी प्रकार की कोई माफ़ी नहीं मिलेगी उसे बकाया जो भरण पोषण की राशि है देने में, बल्कि जो भरण पोषण की राशि है जो बकाया है वो बकाया बढ़ता ही जाएगा।
जब आप कारावास की सज़ा काट के फिर से बाहर आएंगे और अपनी पत्नी को भरण पोषण की बकाया राशि नहीं देंगे तो फिर पत्नी 128 Crpc का एप्लीकेशन देगी, फिर वारंट निकलेगा, फिर आपसे पूछा जाएगा कि आप भरण पोषण की राशि देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं। अगर आप नहीं देते हैं तो फिर आपको एक माह के लिए कारावास की सज़ा सुनाया जाएगा और फिर आपको एक माह के लिए जेल भेज दिया जाएगा। यानी यह प्रक्रिया पति के लिए तब तक चलती रहेगी जब तक वो बकाया पूरी भरण पोषण की राशि नहीं भुगतान कर देता, उसे बार बार एक माह के लिए कारावास में भेजा जाएगा। और मैं आपको यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण बात बता दूं, आप एक माह जो जेल में रहेंगे ऐसा नहीं है कि उस माह का आपको भरण पोषण नहीं देना होगा, उस माह का भी भरण पोषण जोड़ा जाएगा और वो भी आपके ऊपर बकाया बढ़ता जाएगा। आई होप कि अब आप समझ चुके होंगे कि यदि 125 Crpc में कोर्ट के ऑर्डर हो जाने के बाद यानी कोर्ट मेंटेनेंस की राशि निश्चित कर देता है और उसके बाद यदि पति मेंटेनेंस नहीं देता है अपनी पत्नी को, तो ऐसी स्थिति में पत्नी 128 Crpc का एप्लीकेशन देती है और यदि पति फिर भी मेंटेनेंस नहीं देता है उसके बाद कोर्ट उसे एक बार में अधिकतम एक माह के कारावास की सज़ा सुना सकता है और जेल भेज सकता है। और यह प्रक्रिया बार बार चलेगी, यानी एक एक माह के लिए बार बार पति को जेल जाना होगा और यह प्रक्रिया तब तक चलेगी जब तक बकाया सारा भरण पोषण की राशि पति नहीं भुगतान कर देता है अपनी पत्नी को। अगर आपके मन में अब भी कोई सवाल है तो वो सवाल आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछें। यदि आप मुझसे फ़ोन पे बात करना चाहते हैं तो इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहाँ पे बताया गया है कि आप किस प्रकार से मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ अगले दिन, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।